नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। e Kalyan scholarship की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट सभी स्टूडेंट के लिए गुड न्यूज़ है। e Kalyan scholarship का Payment kab तक मिलेगा, आज इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाला हूं। जी हाँ फ्रेंड्स, जितना स्टूडेंट ने e kalyan का फॉर्म का अप्लाई कर दिए हैं, सभी स्टूडेंट का फॉर्म धीरे धीरे वेरिफिकेशन हो रहा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं स्टूडेंट का फॉर्म वेरिफिकेशन हो रहा। तो अगर आप लोग अभी तक अपना फॉर्म को अप्लाई नहीं किया तो जल्द से जल्द अप्लाई कर देंगे। e kalyan का डेट भी एक्सटेंड किया गया है, जो कि पिछला वीडियो में बताए थे। और अगर आप लोग को अप्लाई करने में कोई दिक्कत है या फिर रिन्यूअल करने में कोई दिक्कत है तो पहले ही वीडियो बना चुके हैं, इस सब वीडियो को देख लीजिएगा। बिना गलती किए आप फॉर्म को बहुत ही आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो में बात करते हैं e kalyan का Payment आप लोगों को कब तक रिसीव होगा, क्या क्या वेरिफिकेशन होगा और कैसे आप लोग अपना स्टेटस को चेक करेंगे। तो सभी स्टूडेंट के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड ग्रुप में शेयर भी कीजिएगा। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और एक बात, अगर आप लोग टेलीग्राम यूज करते हैं तो हम लोग टेलीग्राम के साथ भी जुड़े रहिए, क्योंकि जो भी अपडेट आता है सबसे पहले टेलीग्राम पे देता हूँ, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करेंगे। चलिए अभी बात करते हैं और e kalyan का स्टूडेंट का स्टेटस डायरेक्ट मैं दिखा रहा हूं और बात कर रहा हूं कि आप लोग का Payment kab तक मिलेगा। तो स्टेटस को चेक करने के लिए आप जैसे अप्लाई करते हो वैसे ही स्टूडेंट लॉगिन में आपको क्लिक करना है। और जैसे आप लोग अगर फर्स्ट टाइम अप्लाई करते हैं तो साइन अप करते हैं, लेकिन कुछ भी हम लोग को अप्लाई करना रहता, फॉर्म अप्लाई करना रहता है, स्टेटस चेक करना रहता, तो हम लोग को e kalyan का साइट में भी साइन इन ही करना रहता है। मतलब साइन इन में जैसे क्लिक करेंगे आपको अपना नाम से या पासवर्ड से जैसे फॉर्म अप्लाई करते टाइम साइन इन करते हैं वैसे ही साइन इन करना है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर किसी से भी, ठीक है। तो मैं एक स्टूडेंट का साइन इन करके आप लोग को दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं स्टूडेंट का फॉर्म वेरिफिकेशन भी हो रहा और कब तक Payment मिलेगा चलिए बता रहा हूँ। तो स्टूडेंट का नाम और पासवर्ड को यहाँ पर हम फिलअप कर दिए और जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है इसको भी आपको फिलअप करना है। तो इसको हम यहाँ पर फिलअप करके फॉर्म को साइन इन करता हूँ। तो देख सकते हैं जैसे ही साइन इन करेंगे तो आपका फॉर्म यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आप मिला लेंगे कि आपका नाम, father's name, date of birth, आप ही का फॉर्म तो लॉगिन हुआ है ना। बहुत बार ऐसा हुआ e kalyan में नाम सेम रहता, पासवर्ड भी सेम रहता कि नाम at the rate one two three और ओपन हो जाता किसी और का फॉर्म, और वो बिना देखे फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देता है और बहुत का गलती हो जाता है। अपना फॉर्म तो गलती करते हैं, साथ ही साथ जिसका फॉर्म में घुस के अप्लाई किए उसका भी गलती कर देते हैं। तो आप लोग एक बात का ध्यान देंगे, जब भी लॉगिन होगा अपना नाम, father's name, date of birth, mobile number को मिला लेंगे कि आप ही का है या फिर नहीं है। अभी जैसे ही आपका फॉर्म लॉगिन हो जाता है तो आपका सब कुछ दिखेगा, आप मिला लेंगे आप ही का लॉगिन हुआ। इसको थोड़ा स्क्रॉल करना है और आपका फॉर्म अगर वेरिफिकेशन होता है तो आपको एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन यहाँ पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर सेशन लेना है, एकेडमिक सेशन क्या चल रहा है अभी, मतलब अभी हम लोग किसके लिए अप्लाई किए, तो अपना एकेडमिक सेशन को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे जिसके जिस सेशन में अभी आप अप्लाई किए हैं। तो नया सेशन को हम यहाँ पर ले लिए। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं स्टेटस आपका शो होगा, एकेडमिक ईयर इधर शो होगा और स्टेटस यहाँ पर दिखेगा कि कौन सा अधिकारी, कौन सा ऑफिस अभी आपका फॉर्म वेरीफाई हुआ।
तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टेटस दिखा रहा है अप्रूव बाय कॉलेज, मतलब इस स्टूडेंट का फॉर्म अभी कॉलेज से ही अप्रूव हुआ। इसके बाद जाएगा डीए ऑफिसर के पास अप्रूवल के लिए, मतलब कॉलेज अप्रूव कर दिया तो डीए का आईडी में चला गया, डीए ऑफिसर सीन करेंगे, मतलब इसका फॉर्म को देखेंगे, फिर अप्रूव होगा, अप्रूव बाय डीए ऑफिसर यहाँ पर आ जाएगा। उसका डीए ऑफिसर अप्रूव कर देंगे या फिर कुछ पेंडिंग वेंडिंग करते हैं तो आप लोग रेगुलरली आके चेक करेंगे, कुछ अगर पेंडिंग किए कि मार्कशीट अटेस्टेड नहीं है, मार्कशीट जेरोक्स है, मार्कशीट दूसरा दीजिए, या फिर इनकम ये है वो है, कुछ भी अगर प्रॉब्लम रहता है तो पेंडिंग करने के बाद यहाँ पर बता देता है पेंडिंग है डीए ऑफिसर, और रीज़न दे देते हैं क्यों पेंडिंग है, उसको आपको पढ़ना है। और वही चीज़ आपको एडिट का भी ऑप्शन देगा, एडिट ऑनलाइन में डॉक्यूमेंट अपलोड करने का भी ऑप्शन देगा जब पेंडिंग करेंगे डीए ऑफिसर, तो उसको आपको सुधार के पंद्रह दिन के अंदर ही फिर से दोबारा सब कुछ सही करके कुछ भी अपलोड करने के लिए बोला गया है कि सेल्फ अटेस्टेड करके चेंज करके अपलोड करना, तो उसको अच्छे से अपलोड करके फाइनल सबमिट कर देंगे, मतलब सबमिट कर देंगे फिर पंद्रह दिन के अंदर, तो रेगुलर आकर चेक कर लेंगे। तो डीए ऑफिसर जैसे आपका फॉर्म वेरीफाई कर देंगे, पेंडिंग करेंगे तो बता दिए कि क्या प्रॉब्लम रहता है, कैसे सुधारना। तो पेंडिंग जब अप्रूव कर देंगे तो डीडब्ल्यू ऑफिसर के पास जाएगा, फिर डीडब्ल्यू ऑफिसर आपका वेरीफाई कर देंगे, फिर डबल ए ऑफिसर के पास जाएगा, फिर final verify by double A officer होगा। जब सब कुछ वेरिफिकेशन हो जाएगा तो इस प्रकार दिखेगा final approve by double A officer. उसके बाद बता रहा हूँ कि कब तक Payment मिलेगा। लेकिन डीडब्ल्यूओ ऑफिसर आपका फॉर्म तभी वेरीफाई करेंगे जब आपका अकाउंट नंबर, कोई भी अकाउंट नंबर के साथ आपका एनपीसीआई सर्वर में आपका कोई भी बैंक अकाउंट एक एक्टिवेट होना चाहिए। अधिक जानकारी के लिए वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे भी दे दिया हूँ Check NPCI Status, उसको आप चेक कर लीजिएगा। मतलब आधार लिंक होना चाहिए आपका अकाउंट के साथ। और कैसे स्टेटस चेक करना है उसका भी आ, स्टे, मतलब पूरा स्टेप बताया हुआ वीडियो को डिस्क्रिप्शन पे इस वेबसाइट का लिंक दे दिया, आके चेक कर सकते हैं। अभी बात करता हूँ जब आपका form final approve by double officer हो जाएगा तो कब तक Payment मिलेगा। तो देखिए हर साल स्टूडेंट का Payment जो है मार्च से ही स्टार्ट हो जाता है रिलीज करना। जैसे कि इसी स्टूडेंट का हम सेशन, पिछला सेशन का ही दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं सेशन बीस इक्कीस में स्टूडेंट को Payment मार्च अप्रैल मई में इस स्टूडेंट को मिला, मतलब मार्च से Payment रिलीज होना स्टार्ट हो जाता है, फिर अप्रैल मई इस स्टूडेंट देख सकते हैं तेरह पाँच दो हज़ार इक्कीस को Payment मिला था पिछले साल का दो हज़ार बीस इक्कीस सेशन का, ठीक है। तो आप लोग को आप लोग को भी Payment मार्च के बाद से मिलना शुरू हो जाएगा, डिस्ट्रिक्ट वाइज फिर स्टूडेंट को Payment मिलता है, ठीक है। तो अगर आप लोग को जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड ग्रुप में शेयर करें। चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो पर।